नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, बहुत ही बड़ी खबर जो जुड़ी है हमारे Light Combat Helicopter से, क्योंकि कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी ने फाइनली इसकी प्रोक्योरमेंट के लिए अप्रूवल दे दिया है। आज इसी के ऊपर बात करेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों finally cabinet committee on security की मीटिंग हुई प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के अंडर में 30 मार्च को, जिसके अंदर ये फैसला लिया गया कि अब 15 light combat helicopter limited series production को एक्वायर किया जाएगा, प्रोक्योर किया जाएगा, जिसका कॉस्ट तीन हज़ार आठ सौ सतासी करोड़ रुपए बताया जा रहा है। और साथ ही इसके लिए एक इंफ्रास्ट्रक्चर सैंक्शन भी किया गया है जो कि 377 करोड़ रुपए का है। अभी दोस्तों ये जो Light Combat Helicopter है ये लिमिटेड सीरीज प्रोडक्शन का है और इंडियन ही इसके अंदर डिज़ाइन है और इसे लोकली ही डेवलप किया गया है, मैन्युफैक्चर किया गया है। और ये हमारा state of the art modern combat helicopter है जिसके अंदर 45% इंडिजिनस कंटेंट है अगर वैल्यू के हिसाब से देखा जाए, और इसे 55% तक कर दिया जाएगा जब इसका सीरीज प्रोडक्शन होगा। और दोस्तों ये हेलीकॉप्टर बहुत सी चीज़ों से लैस है जिसकी वजह से इसकी एजिलिटी बहुत अच्छी है, मैनूवरेबिलिटी भी अच्छी है, इसकी रेंज भी बढ़ गई है, हाई एल्टीट्यूड परफॉर्मेंस भी ये कर सकता है और round the clock all weather combat capability रखता है, जिसकी वजह से ये कई तरह के रोल निभा सकता है, जिसके अंदर कॉम्बैट सर्च और रेस्क्यू भी शामिल है, डिस्ट्रक्शन है एनिमी की एयर डिफेंस का, इसके अलावा काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन में भी इस्तेमाल हो सकता है। साथ ही ये किसी भी स्लो मूविंग एयरक्राफ्ट या फिर रिमोटली पायलटेड एयरक्राफ्ट के अगेंस्ट भी काम आ सकता है। हाई एल्टीट्यूड के अंदर बंकर बस्ट करने के ऑपरेशन में भी ये काम में लिया जा सकता है। इसके अलावा अगर जंगल के अंदर कोई काउंटर इंसर्जेंसी ऑपरेशन चल रहा हो या फिर कोई अर्बन एनवायरनमेंट के अंदर का ऑपरेशन हो या फिर ग्राउंड फोर्सेस को सपोर्ट करना हो, उसमें भी ये मदद कर सकता है। कुल मिला के ये हमारी इंडियन Airforce और Indian Army के ज़रूरतों के हिसाब से बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। और सबसे बड़ी बात, ये आने वाले 3 से 4 दशक तक हमारी मदद करेगा, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही state of the art technologies दी गई हैं, जिसमें सबसे बड़ा इसका स्टेल्थ फीचर है, जिसकी वजह से इसका विजुअल ओरल रडार और इंफ्रारेड सिग्नेचर कम हो गया है और इसकी सर्वाइवेबिलिटी भी बेटर हो गई है अगर इसकी डिप्लॉयमेंट किसी भी कॉम्बैट रोल के लिए की जाए। और इसके अंदर मॉडर्न ग्लास कॉकपिट और कॉम्पोसाइट एयरफ्रेम स्ट्रक्चर भी दिया गया है। और जो इसका आने वाला फ्यूचर सीरीज प्रोडक्शन होगा उसके अंदर मॉडर्नाइजेशन और इंडिजनाइजेशन और भी ज़्यादा किया जाएगा। और दोस्तों इस हेलीकॉप्टर को आत्मनिर्भर भारत इनिशिएटिव के तहत ही बनाया गया है और ये हमारी डिफेंस इंडस्ट्री को और भी बढ़ावा देगा और आने वाले समय में जो अभी हमारी इंपोर्ट के ऊपर डिपेंडेंस है उसे भी कम करेगा और साथ ही इसके अंदर एक्सपोर्ट की कैपेबिलिटी भी होगी। धन्यवाद, जय हिंद।